नमस्कार, मैं नंदन, आप देख रहे हैं Eknews24। देखिए, इक्यासी दिन हो चुके हैं, लेकिन गर्दनीबाग धरना स्थल पर हर एक लोग धरना देने आए, हर एक लोग गए, लेकिन विशेष शिक्षकों का धरना अभी भी जारी है। आज आपको बहुत ही ज़्यादा शांति लग रही होगी। कारण यह है कि आज 80 दिन पार होकर इक्यासी दिन हो चुके हैं और अब जाकर इन्होंने निर्णय लिया है। आप देख सकते हैं, आपको पहले बैनर के माध्यम से दिखाते हैं एक दिवसीय मौन हड़ताल का, यानी कि आज 9 फरवरी के दिन इन लोगों ने एक दिवसीय मौन हड़ताल का जो प्रण लिया था कि हम मौन हड़ताल करेंगे, वो इन्होंने किया है। तो आज हम आपको शुरुआत से लेकर जो भी कहानी थी विशेष शिक्षकों की, वो हम आपको अपने कैमरे के माध्यम से बताएंगे। और पहले दिखा देते हैं कि जिस तरीके से मौन हड़ताल किया जा रहा है विशेष शिक्षकों का, आप देख सकते हैं हमारे पीछे विशेष शिक्षक लगातार हम खबरें बने हुए हैं और लगातार आपको दिखाते आ रहे हैं कि किस तरीके से विशेष शिक्षक गर्दनीबाग धरना स्थल पर आकर धरना दे रहे हैं और उसी से संबंधित हर एक खबर पिछले इक्यासी दिनों से लगातार हम आपको दिखाते आ रहे हैं। आप देख सकते हैं विजुअल के माध्यम से कि यहाँ पर एक शुरुआती बैनर है कि एक दिवसीय मौन हड़ताल, दिन 9 फरवरी 2024, और साथ में एक मार्क है जिस देख सकते हैं मुंह पर लगाया गया है ताला, जिससे साफ पता चलता है कि मौन हड़ताल किया जा रहा है विशेष शिक्षकों की तरफ से। आपको बता देते हैं कि शुरुआत में 21 नवंबर के दिन हम यहाँ पर आए थे गर्दनीबाग धरना स्थल पर, और तब आकर हम लोगों ने सबसे पहले बातचीत की थी इनसे। पता चला था कि विशेष शिक्षक कुछ होते हैं, क्योंकि सही मायने में हमें भी नहीं पता था, क्योंकि इतना गुमराह कर कर सरकार ने रखा हुआ था विशेष शिक्षकों को कि किसी को नहीं पता था कि विशेष करके भी कोई शिक्षक उपलब्ध है हमारे राज्य में या हमारे राष्ट्र में। 21 नवंबर को हम यहाँ पर आए, हमें पता चला विशेष शिक्षकों ने धरना दिया हुआ है सिर्फ एक समायोजन की मांग को लेकर, क्योंकि कहीं ना कहीं सत्रह अट्ठारह सालों से विगत कार्यरत रहे विशेष शिक्षकों का जो नियमावली चलती आ रही थी, nitish kumar जी जो बिहार के तत्कालीन मुख्यमंत्री हैं, वो जब आए थे तभी ये लोग भी आए थे। कहने का अर्थ ये है कि उन्होंने खुद के साथ इनका कह सकते पदार्पण करवाया, लेकिन अब उनकी उपलब्धि देखिए और यहाँ विशेष शिक्षकों की उपलब्धि देखकर आप समझ सकते हैं कि कितनी ज़्यादा बुरे दिन विशेष शिक्षकों के आ चुके हैं। आपको बताते हैं कि यही नहीं, सिर्फ एक समायोजन की मांग को लेकर जब 10 दिन 20 दिन बीत रहे थे तो 3 दिसंबर जब दिव्यांगता दिवस आई थी, उस दिन दिव्यांग बच्चे भी धरना स्थल पर बैठे हुए थे और धरना स्थल पर बैठे हुए थे और वहाँ से भी कोई भी निष्कर्ष नहीं निकला। पहले बताते हैं कि पुरुष विशेष शिक्षक आए, उन्होंने धरना दिया, फिर महिला विशेष शिक्षिकाएं आई, उन्होंने धरना दिया, फिर भी सरकार ने बातें अनसुनी की। उसके बाद बच्चे आए जो दिव्यांग थे, वो बच्चे अपने पेरेंट्स के साथ, फिर भी सरकार ने इनकी बातें अनसुनी कर दी। उसके बाद धीरे धीरे करके लगातार हर दिन विशेष शिक्षक आ रहे थे और जहां तक इन लोगों का हाथ पहुंच रहा था वहां तक ये कार्य को अंजाम दे रहे थे। आपको बताते हैं कि विगत ये कार्यालय हर एक जा रहे थे, पहले राजद कार्यालय के प्रवक्ता है यहाँ पर, उसके बाद भाजपा के प्रवक्ता है, फिर जेडीयू कार्यालय भी शांतिपूर्ण। आपको बताते हैं इक्यासी दिन हो चुके हैं, लेकिन शांतिपूर्ण धरना ही इन्होंने दिया था।
उसके बाद प्रवक्ताएं हर आए, आते गए आते गए, फिर कार्यालय भी ये लोग गए, कार्यालय से आश्वासन मिला कि चलिए हम आपकी बातें सुनेंगे। हम भी जहाँ जहाँ हो सका हम भी गए, हमने इनकी बातें रखी और उसके बाद हमने प्रवक्ताओं से बात की, मंत्रियों से बातचीत की। उन्होंने कहा कि चलो ठीक है, हम भी आपकी बातें सुनेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको बताते हैं कि बहुत शर्मनाक एक बात है कि उन्हें ये तक नहीं पता है कि विशेष शिक्षक भी हमारे राज्य में उपलब्ध है। उन्हें तो ये भी नहीं पता होता कि सामान्य शिक्षक और विशेष शिक्षकों में अंतर होता है। और उसके बाद धीरे धीरे करके आपको बताते हैं कि लुई ब्रेल दिवस आया था, जो कि इनके लिए बहुत महत्वपूर्ण दिन था, चार जनवरी का। उस चार जनवरी के दिन भी इन्होंने धरना दिया था, बहुत भीड़ लगी थी, लेकिन तब भी सरकार ने एक बातें ना सुनी। अभी आप देख सकते हैं जिस तरीके से आपको एक और बैनर दिखाते हैं, वहाँ पर आप श्रद्धांजलि सभा आप देख सकते हैं कि स्वर्गीय वीरेंद्र सिंह, उनकी हमने रिपोर्टिंग भी की थी यहाँ पर जब आए थे तो वो इसे शिक्षकों में से एक थे और उन्होंने बताया भी था कि हाँ हमारे साथ गलत हो रहा है, समायोजन की मांग को लेकर उनकी भी बातें हमने रखी थी। उनकी जिस तरीके से देहांत हुई तब जाकर कहीं ना कहीं सरकार को समझना चाहिए था कि विशेष शिक्षक धरना तो दे रहे हैं, साथ में उनकी मृत्यु भी हो रही है, लेकिन तब भी सरकार ने एक बात नहीं सुनी। फिर आपको बताते हैं कि उसी दिन श्रद्धांजलि समारोह निकाला इन्होंने, जितने भी विशेष शिक्षक होते उन्होंने शांतिपूर्ण श्रद्धांजलि समारोह निकाला, लेकिन वहाँ पर इन पर कर दिया गया लाठीचार्ज। वही नहीं, लाठीचार्ज इस तरीके से किया गया कि महिला विशेष शिक्षिकाओं पर भी पुरुष प्रशासन ने लाठीचार्ज किया। वीडियो भी हमने आपको दिखाया था पिछले वीडियो में, और इस बार भी हम विजुअल के माध्यम से आपको दिखाएंगे कि किस तरीके से लाठीचार्ज किया गया। लाठीचार्ज करने के बाद यहाँ पर बहुत लोग फिर से आए जो कि पॉलिटिकल पार्टी से बिलोंग करते हैं, लेकिन अब भी अस्सी दिन पार इक्यासी दिन हो चुके हैं, लेकिन विशेष शिक्षक अभी भी धरने पर बैठे हैं। यानी कहने का अर्थ यह है कि आश्वासन हमेशा की तरह फिर से मिला और आश्वासन पर ही इनका टाल दिया जा रहा है। अब हम सब जानते हैं विधानसभा सत्र शुरू होने को है, विधानसभा सत्र शुरू होगा, आचार संहिता लगेगी, फिर तो इनको यहाँ से हटना ही पड़ेगा, हर कोई जानता है। इसीलिए बड़े बड़े पदाधिकारी जो हैं ये इस दिन का इंतजार कर रहे हैं कि कब वो दिन आए जब विशेष शिक्षक ना चाहते हुए गर्दनीबाग धरना स्थल छोड़ दें। एक बार आपको दिखाते हैं विजुअल के माध्यम से कि अभी मौन हड़ताल किया जा रहा है विशेष शिक्षकों के द्वारा और पूरी की पूरी जो बैनर है आप देख सकते हैं, हर जिला के लोग बिहार के तमाम अड़तीस जिलों से चलकर इक्कीस प्रकार के दिव्यांग होते हैं, उनको पढ़ाने का जिन्होंने जिम्मा उठा रखा है वो विशेष शिक्षकों को धरना देना पड़ रहा है, जिन्हें फैसिलिटी सरकार तो कुछ देती नहीं है, लेकिन जो दिया गया उसे भी छीनने का काम सरकार कर जरूर रही है। बैनर लगातार हम आपको दिखाते आ रहे थे और ये जो अस्सी इक्यासी दिनों से टेंट लगा है उसके पैसे आप देख सकते हैं। जहाँ तक पैसे से बात करें अगर वेतन की, तो वेतन भी इनके इतने कम है जो बताने में भी इन्हें शर्म आती है कि इतने कम वेतन में हमसे इतना ज़्यादा काम लिया जाता है। आपको हमने पूरी कहानी बताई और इक्यासी दिन से लगातार कहानी बताते आ रहे हैं कि किस तरीके से विशेष शिक्षकों का धरना है और किस कारण से है और आखिर क्या ऐसा बात हो गया कि इक्यासी दिनों से लगातार इनकी बातों को अनसुनी कर रही है हमारी बिहार सरकार। nitish kumar कहीं ना कहीं अपना समायोजन करवा ले रहे हैं, वो पार्टीज बदल ले रहे हैं, लेकिन समायोजन विशेष शिक्षकों का वो नहीं करवा पा रहे हैं। धीरे धीरे करके हम ज़्यादा कुछ नहीं कहेंगे क्योंकि आज इनका भी मौन हड़ताल है, तो इनसे तो बात कर नहीं सकते हैं। तो जो भी कहानी थी हमने आपको विजुअल के माध्यम से बता दी है। अब आप ही समझिए कि कितनी ज़्यादा बेशर्मी की बात है कि जिस तरीके से विशेष शिक्षकों की तुलना सामान्य शिक्षक से आप करते हैं, फैसिलिटी कुछ नहीं देते हैं और वेतन भी नहीं देते हैं और बस काम निकलवा रहे थे, बस काम निकलवा रहे थे। आपको ये तक नहीं पता है कि विशेष शिक्षक और सामान्य शिक्षक में अंतर भी होता है। तो कहीं ना कहीं हम ये समझ सकते हैं कि कितनी ज़्यादा लापरवाह सरकार है हमारी। और देखते हैं आखिर कब तक विशेष शिक्षकों का धरना ऐसे ही जारी रहेगा। तो ये थी आज की रिपोर्ट। बाकी ऐसे और तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे और देखते रहें 24। मैं नंदन अपने सहयोगी पिंटू के साथ। धन्यवाद।